हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं MySQL के फंक्शंस, यानी जो भी sql हमको बिल्ट इन फंक्शन प्रोवाइड करता है उसको हम पढ़ेंगे। और इस चैप्टर में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ को मैं बोलूँगा फंक्शंस हैं, क्योंकि ये पहली बात तो प्रीडिफाइंड फंक्शंस हैं और आपको पता होना चाहिए कि कौन से फंक्शन का क्या यूज़ है ताकि आप उनको यूज़ कर पाओ प्रॉपरली जब आपके एग्जाम में आपसे पूछे जाएँ। अब ये फंक्शंस अलग अलग हैं, कुछ स्ट्रिंग के टाइप के हैं, कुछ न्यूमेरिक हैं, कुछ डेट टाइम है। एक ही फंक्शन आपको पढ़ाऊंगा जो आपकी किताब में दिया गया है, इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे पास स्ट्रिंग फंक्शंस जो हैं। ओके, अब देखो फंक्शन बेसिकली क्या है, आपको इतना आइडिया होगा। फंक्शन क्या है बेसिकली, एक प्रीडिफाइंड कमांड होता है। क्या होता है, पहले फंक्शन समझो क्या होता है। एक प्रीडिफाइंड सेट ऑफ कमांड्स, ठीक है, इसको हम बोलते हैं फंक्शन। लाइक like, सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं स्ट्रिंग फंक्शंस के बारे में, ठीक है। स्ट्रिंग फंक्शंस हम कवर कर रहे होंगे। सो, अब स्ट्रिंग फंक्शंस को शुरू करा जाए। देखो स्ट्रिंग फंक्शन हमेशा पहली बार समझ लो स्ट्रिंग पे ही लगेगा, है ना। एक एक फंक्शन आपको बताऊंगा मैं। पहला फंक्शन हमारे पास है कैर फंक्शन है। अब ये कैर फंक्शन क्या करेगा, कैर फंक्शन आपको रिटर्न करेगा, आप ये आपको रिटर्न करेगा करेक्टर फॉर ईच। ये आपको क्या रिटर्न करेगा, करेक्टर फॉर ईच वैल्यू। आप इसको अंदर कोई भी वैल्यू दोगे तो उस वैल्यू का जो करेक्टर होगा वो इसको वापस करके दे देगा, ठीक है। अब इनको इस्तेमाल कैसे करना है वो भी बता देता हूँ। सिंपली आपको सिलेक्ट कर और जो आपको वैल्यू डालनी है सेवेंटी सेवन, सिक्सटी सेवन, इस तरीके से हम इसको यूज़ करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है, नेक्स्ट is concat. अब देखो कॉनकैट क्या करता है, कॉनकैट इसका काम होता है ये दो स्ट्रिंग को ऐड कर देगा। ऐड सॉरी इसको लिखेंगे टू ऐड स्ट्रिंग्स, ये हमारा दो स्ट्रिंग्स को ऐड करने के काम में आएगा, ठीक है। हमें सिंपली करना क्या है, इसके लिए ये दो चीज़ को जोड़ तो देता ही है, हम इसको इस्तेमाल इस्तेमाल करेंगे जिस तरीके से। देखो सिलेक्ट और हमारा यहाँ पे आएगा कंकैट फंक्शन। इसके बाद आपको जिन दो को लाइक जो दो कॉलम को आपको जोड़ना है वो आपको यहाँ लिखने हैं, कॉलम वन कॉमा कॉलम टू, ठीक है। कॉलम टू के बाद ये एरो इस तरह आएगा, ठीक है, हाँ। और फिर उसका सिंपल आपका रहेगा लाइक फ्रॉम, वही आपका यहाँ पे रहेगा टेबल का नाम, ठीक है। एंड then आपकी जो भी आप कंडीशन के बेसिस पे करना चाहते हो तो कंडीशन लगा लो, पर जनरली सिंटैक्स इसका यही है। नेक्स्ट अगर हम नेक्स्ट कवर करें तो अब देखो नेक्स्ट है हमारे पास लोअर, ध्यान से समझ लो इनको।
और इसको हम करेंगे, इसका एक और नाम है एल केस। एल केस क्या करेगा, आपका जो भी आप इसको वैल्यू दोगे उसको लोअर केस में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। क्या करेगा ये, to convert in lower case, ये हमारा लोअर केस में कन्वर्ट कर देगा। अब नेक्स्ट है हमारे पास सब स्ट्रिंग, सब स्ट्रिंग और एस, एक इनके शॉर्ट फॉर्म भी याद रखने हैं आपको, ठीक है, सब एस टी आर। अब देखो सब एस टी आर क्या करेगा, सब स्ट्रिंग जो है ये आपका रिटर्न करेगा क्या, return the sub string, sub string as specified, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम देखें, नेक्स्ट हमारे पास अगर लोअर केस था तो हमारे पास एक अपर केस भी रहेगा, अपर केस और यू केस। यू केस क्या करेगा, ये आपका कन्वर्ट करके देगा आपको किसमें, अपर केस में। अब भैया हमको नहीं पता अपर केस लोअर केस क्या होता है। अब लोअर केस का मतलब होता है स्मॉल लेटर्स, ठीक है, और अपर केस का मतलब होता है बेसिकली कैपिटल लेटर्स। समझ गए? हाँ भैया समझ गया मैं। नेक्स्ट हमारे पास दो और बच, बच रहे हैं। एक है हमारे पास ट्रिम फंक्शन। ट्रिम फंक्शन क्या करेगा, जितनी भी एक्स्ट्रा स्पेस होगा क्या करेगा ये उसको रिमूव कर देगा, रिमूव एक्स्ट्रा स्पेस, ये ट्रिम का काम है। एक और हमारे पास वो लेंथ फंक्शन है। अब ये ध्यान से समझ लो, लेंथ फंक्शन क्या करेगा, लेंथ फंक्शन आपकी हेल्प करेगा, आपको लेंथ प्रोवाइड कराएगा। ये क्या करेगा, ये आपको रिटर्न करेगा द लेंथ ऑफ स्ट्रिंग. और एक चीज़ ध्यान लो, सॉरी समझ लो, लेंथ जो है आपकी स्ट्रिंग वो किस में करेगा, length of string in bytes. ये बाइट्स के अंदर आपको प्रोवाइड कराएगा लेंथ ऑफ स्ट्रिंग। तो इतने तो हमारे थे स्ट्रिंग के फंक्शंस। अब हम पढ़ेंगे हमारे न्यूमेरिक फंक्शंस। कौन से फंक्शन पढ़ेंगे अब हम, न्यूमेरिक फंक्शन, ठीक है। चलो ये हमारी बात हो गई स्ट्रिंग के फंक्शंस की। अब कवर कर लिए जाएं न्यूमेरिक। बोर्ड जो हमारा है वो थोड़ा गंदा हो जा रहा है बार बार। हम्म नेक्स्ट है हमारे पास न्यूमेरिक फंक्शन। अब न्यूमेरिक फंक्शन में देखो क्या क्या है, ये भी बड़े ध्यान से समझ लेना आप लोग, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास है मॉड फंक्शन। अब मॉड फंक्शन देखो करेगा क्या, ये आपको रिमाइंडर वापस देगा। क्या देगा ये आपको, ये रिटर्न करेगा रिमाइंडर, ठीक है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो भी समझ लो। सिंपली आपको सिलेक्ट लगाना है मॉड और 11,4 अगर आपने लिख दिया है, ठीक है, तो ये क्या करेगा आप देखो, आप 11 को 4 से डिवाइड करेगा। अगर हम 4 को 11 से डिवाइड कर दें, सॉरी अगर हम 11 को 4 से डिवाइड कर दें तो 2 बार जाएगा ये 8 और 3 रिमाइंडर आएगा, तो ये रिमाइंडर बच रहा है ये आपका आंसर में आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ गए? हाँ इतनी बात समझ गए, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हमारे पास है फंक्शन, सारे समझ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास है पावर फंक्शन। आप पावर भी लिख सकते हो और इसको पी ओ डब्ल्यू इस तरह भी लिखते हैं। ये क्या करेगा, ये आपकी रेज करेगा पावर एक नंबर के ऊपर, raise power on base number, ठीक है। अब मैं समझा कैसे रहा हूँ, ध्यान से समझ लो। करना क्या है हमको, सिंपल लिखना है सिलेक्ट पावर, और अगर हम टू पे टू और थ्री लिख दिया, टू कॉमा थ्री, ध्यान रखना इस पावर फंक्शन के अंदर सबसे पहले हम लिखते हैं बेस, फिर हम लिखते हैं पावर। बेस मतलब किस नंबर में हमें पावर लगानी है और कितनी पावर लगानी है। अगर हमको दो पे पावर चार लगानी है तो हम इसको लिखेंगे पावर टू कॉमा फोर। अगर हमें तीन पे पावर आठ लगानी है तो हम लिखेंगे पावर तीन कॉमा आठ। अगर हमें आठ पे पावर चार की लगानी है तो हम लिखेंगे पावर आठ कॉमा चार। अगर दो पे पावर पाँच की लगानी है तो हम लिखेंगे पावर दो कॉमा पाँच। समझ गए? हाँ भैया, हमको अब तो समझ में, अब तो भैया रट गया हमको, कोई रात नहीं पूछेगा ना तब भी हम उसको बता देंगे। चलो बहुत बढ़िया, बस इतना ही तो आपको आना चाहिए। नेक्स्ट है राउंड। अब ये क्या करेगा, ये आपका कर देगा राउंड ऑफ करेगा डिजिट्स को, ठीक है, और राउंड ऑफ करेगा साथ में विद नंबर ऑफ डिजिट्स का प्रिसीजन भी मिलेगा, नंबर ऑफ डिजिट्स का प्रिसीजन, यानी अगर आप एक पर्टिकुलर नंबर को आपको राउंड ऑफ करना है तो सिंपली लिखो सिलेक्ट राउंड और जो आपका नंबर है वो यहाँ लिख दो लाइक 48.6.14, और यहाँ लिखो कितने कितने डेसिमल, कितने डिजिट्स तक आपको प्रिसीजन चाहिए, लाइक मुझे दो तक चाहिए। तो आप समझ लो, पहले पूरी कहानी समझो। देखो नंबर है 48.614। अगर हमको बोलेगा ये एक डिजिट का प्रिसीजन चाहिए, नंबर ऑफ डिजिट का प्रिसीजन का मतलब है कि डेसिमल के राइट साइड में कितने आपको डिजिट चाहिए, सीधी भाषा समझो, ठीक है। अगर मैं इसको बोलूँगा कि भाई राउंड 48.614,1, तो ये क्या करेगा, इसका आंसर आएगा 48.6। अगर मैं बोलूँगा राउंड 48.614,2, यानी हमको दो डिजिट चाहिए, तो इसका आंसर आएगा 48.61। अगर मैं बोल दूंगा राउंड 48.614,3, तो ये तो एज इट इज आ जाएगा 48.614। डिफरेंस समझ रहे हो ना? देखो मैं एक एक फंक्शंस को पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझाया जाए, ठीक है। ओके, नेक्स्ट फंक्शन जो हमारे पास है विच इज ये रहा। नेक्स्ट हमारे पास साइन फंक्शन है, ठीक है। ये क्या करेगा, ये फंक्शन जो है ये आपका रिटर्न करेगा उस नंबर का साइन, ठीक है, return sign of a number. Use कैसे करना है, सबको सिलेक्ट के साथ ही यूज करना है, ठीक है। अगर हम इसको इस तरीके से लिखो, सिलेक्ट साइन और यहाँ पे आपको डाल देना है अपना नंबर। क्या बात समझ में आ रही है ना? देखो जब से sql पढ़ा रहा हूँ लिखना काफ़ी ज़्यादा पड़ जाता है, बट मैं आपको क्या बताऊँ, मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ और वो भी ध्यान से समझो, कोई चीज़ नहीं छोड़ रहा हूँ मैं आपके लिए, ठीक है। अब S Q R T, S Q R T क्या करेगा, ये आपका देगा non negative square root of a numeric expression. ये आपको रिटर्न करता है कि ये हमेशा ध्यान रखना, नॉन नेगेटिव हमेशा रिटर्न करेगा, ये non negative square root return करेगा। और इसका यूज कैसे करना है, बहुत सिंपल है, सिलेक्ट एस क्यू आर टी और इसके अंदर जिसका भी आपको स्क्वायर रूट चाहिए वो आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। बात समझ गए? हाँ भैया हम समझ गए, बहुत बढ़िया। तो अभी क्या ख़त्म? अभी ख़त्म नहीं, अभी एक और बचा है और वो आपका है ट्रंकेट फंक्शन बचा हुआ है। क्या बचा है? ट्रंकेट फंक्शन बचा हुआ है। अब ये ट्रंकेट क्या करता है, T R U N C A T E E. Truncate function में क्या है कि आपको देखो किसी नंबर तक, किस नंबर के कितने, वही सेम है यार ये आपका लाइक जो अभी हमने यूज़ किया था कुछ राउंड की तरह ही है ये भी, ठीक है। आपको कितने एक नंबर को आ, बोलेंगे इसको हम, ये राउंड ऑफ करेगा up to number of decimals, और अगर आपने डेसिमल को ज़ीरो कर दिया तो फिर ये क्या करेगा, इसमें कोई डेसिमल पॉइंट आएगा ही नहीं, समझो। लाइक अगर मैंने लिखा सिलेक्ट ट्रंकेट 48.614 कॉमा 2 लिखा मैंने, ठीक है। तो क्या करेगा, दो तक करा देगा, इसका आउटपुट क्या आएगा 48.61, समझे? हाँ भैया ठीक है। बट अगर मैं यहाँ पे लिख दूं सिलेक्ट ट्रंकेट 48.614 कॉमा 0, तो ये क्या करेगा, ये सीधा डिस्प्ले करा देगा, समझे? ठीक है, हाँ भैया ये बात समझ में आई। चलो अब हमारे पास है डेट और टाइम में हम जो लाइब्रेरी फंक्शन इस्तेमाल करने वाले हैं वो हम देखते हैं, ठीक है। अब यार देखो कपड़ा इसलिए इस्तेमाल करना पड़ता है, इसमें ऐसा कोई वो नहीं है कि आप लोगों के सामने, मैं भी यार आप लोगों की तरह हूँ, ठीक है। और बार बार डस्टर से यूज़ करने से ना ये बार बार बोर्ड गंदा हो रहा है और मैं क्वालिटी के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहता, तो हमको उठाना पड़ा। अब डेट एंड टाइम के फंक्शन ये काफ़ी आसान है आपके न्यूमेरिक और स्ट्रिंग के कंपैरिजन में, बहुत इजी है ये। अगर सबसे पहला है देखो C U R D A T E को समझ में आया? हाँ समझ में आ गया। करंट डेट और करंट डेट तीनों को अगर आप यूज़ करोगे तो आपको मिलेगी क्या, करंट डेट मिल जाएगी। It returns the current date. Use कैसे करना है, बहुत सिंपल, सिलेक्ट करंट डेट, और ये तीनों के तीनों जो हैं वो आप यूज़ कर सकते हो एक दूसरे की जगह पर, लाइक कह सकते हो आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ठीक है, हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। नेक्स्ट जो है वो हमारा है डेट। अगर आप डेट का इस्तेमाल करोगे, डेट फंक्शन का, ठीक है, तो ये क्या करेगा आपको सुनो, ये एक्सट्रैक्ट करेगा डेट फ्रॉम एक्सप्रेशन, ठीक है, फ्रॉम डेट टाइम एक्सप्रेशन, यानी कि कहीं पर डेट और टाइम अगर लिखा हुआ है तो ये आपको सिर्फ डेट डेट वहां से निकाल के दे देगा। अब इसको यूज़ कैसे करना है, इसको यूज़ करना है सिलेक्ट डेट और उसके अंदर लिखा होना चाहिए। एक बात ध्यान रखना कि ये हमेशा हमारा फॉर्मेट में ही चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। बारह पंद्रह और टाइम अभी ले लेता हूँ, नौ बज रहा होगा, और लो ये इस तरह यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट हमारा है मंथ फंक्शन।
मंथ फंक्शन कैसे इस्तेमाल करेंगे, ये आपको देगा, ये मंथ रिटर्न करेगा, returns month from date time expression, नहीं मंथ फ्रॉम डेट पास। आप इसको जो भी डेट दे दोगे वहाँ से आपका ये मंथ वापस कर देगा। लाइक ये यूज़ होगा सिलेक्ट मंथ, आपने जो भी इसको डेट दे दी। बस ये ध्यान रखना कि हम फॉर्मेट में चीज़ें दें, है ना। अगर गलत फॉर्मेट में दोगे तो फिर वो गलत ही आपको आंसर देगा। सेम इसकी तरह है, ये अब आपका वापस करेगा ईयर फ्रॉम डेट पास, है ना। देखो तेज तेज लिखना पड़ रहा है यार, उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको मैं बोल रहा हूँ लिख रहा हूँ साथ में समझ में आ रही होंगी चीज़ें, ठीक है। सिलेक्ट करेंगे क्या, ईयर और जो भी आपने डेट दी है, ओके, ठीक है भैया। अब इसके बाद दो फंक्शन हमारे और बच रहे हैं। पहला बच रहा है हमारा नाउ. नाउ आपको क्या देगा, नाउ जो है जिस टाइम पर इस फंक्शन को एग्जीक्यूट किया गया है ये वो टाइम आपको रिटर्न करेगा। Return the time at which function is executed. समझ गए? हाँ भैया हम समझ गए। अब सिंपली इसके लिए आपको करना क्या है, ये चलेगा सिलेक्ट नाउ. नेक्स्ट आपका एक और लास्ट में बच रहा है which is system date, S Y S date. ये आपकी सिस्टम की जो डेट है वो आपको वापस कर देगा, ठीक है। क्या करेगा, return the current system date. और इसको हम यूज़ कैसे करेंगे वो मैं आपको ऊपर लिख के दिखा देता हूँ, शायद आपको नीचे का नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। तो हम इतनी जगह में हमारा हो जाएगा। सिंपल तरीका है, सिंपल नहीं थोड़ा सा इसका अलग तरीका है, ठीक है। सिलेक्ट, पहले हम नाव लगाएंगे, comma sleep two comma now, इसको हम इस तरीके से यूज कर रहे होंगे, ठीक है। क्या बात समझे? हाँ भैया हम बात समझ गए। अब हमारे पास अगला टॉपिक है विच इज एग्रीगेट फंक्शंस, ठीक है। तो हम इसको भी ना इसी में अब हम कवर कर लेते हैं, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा बड़ा टॉपिक तो नहीं है, तो हम इसको कवर कर लिया जाए।
है ना। चलो अब एग्रीगेट फंक्शन में क्या है कि कुछ आपके नंबर ऑफ फंक्शंस हैं, वो जब आप उनको, वो हमेशा ग्रुप पे अप्लाई होंगे। क्या होंगे? जब हम ग्रुप पे अप्लाई करेंगे। एग्रीगेट फंक्शन का मतलब होता है ग्रुप फंक्शंस, जो फंक्शंस हम ग्रुप पे अपने यूज करेंगे। ग्रुप का मतलब क्या है, एक से ज़्यादा एंट्री भी आप बहुत सारे चीज़ों में हम यूज़ करेंगे तो उनको बोलेंगे ग्रुप फंक्शन। इसमें दो चीज़, दो आपको चीज़ें समझनी है। पहला समझो डिस्टेंट, समझा पहले भी चुका हूँ बट फिर भी हम यूज़ करेंगे अभी। एक डिस्टेंट है, दूसरा ऑल है। डिस्टेंट का काम क्या है समझ लो। डिस्टेंट हम यूज़ जब करेंगे तो उसमें कोई भी डुप्लीकेट एंट्री नहीं आएगी, ठीक है। इसमें क्या है, नो डुप्लीकेट एंट्री, ठीक है। इसमें क्या है, ऑल एंट्रीज, बिकॉज इसका नाम ही है ऑल, तो इसमें ऑल एंट्री, नहीं फर्क पड़ता वो डुप्लीकेट है या नहीं है, लेकिन इसमें सारी की सारी आपके एंट्रीज आ जाएंगी। फंक्शन हमारे सिर्फ पांच हैं, ध्यान से समझ लो बस, चैप्टर आपका ख़त्म है। पहला फंक्शन हमारे पास A V G, A V G जो फंक्शन है ये हमारा इस्तेमाल करा जाएगा एवरेज निकालने के लिए। किसके लिए? एवरेज निकालने के लिए, जब हमको एवरेज निकालना होगा। सिंटैक्स सबके समझते जाओ, यूज आप आराम से कर लोगे। सिंटैक्स है एवरेज। अब देखो जो भी मैं इन ब्रैकेट के अंदर लिख रहा हूँ ये है कि अगर आपको यूज़ करना है तो आप करो, नहीं करना है तो आप मत करो, ठीक है। एंड एवरेज एंड देन बस इतना, इसका सिंटैक्स इतना ही है। अब इसको यूज़ करके आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। सिलेक्ट एवरेज, जिस कॉलम पे लगाना है, लाइक मुझे सैलरी पे लगाना था और मुझे एवरेज दिखाना है, ठीक है, एवरेज। और फ्रॉम जिस टेबल का आपको एवरेज, जिस टेबल में ये सैलरी कॉलम है वो यहाँ लिख लो, लाइक ये हमारा एम्प्लॉय वाली टेबल के अंदर है, ठीक है। तो ये हमारा एवरेज आ जाएगा। नेक्स्ट एवरेज देखो होता क्या है, पहली बात ये समझ लो, नंबर ऑफ एंट्रीज, लाइक अगर मुझे एवरेज निकालना है one plus two plus three plus four plus five का, तो हम सबको ऐड करेंगे अपॉन कितनी एंट्रीज हैं, एक दो तीन चार पाँच, अपॉन फाइव कर देंगे, है ना। इसका एवरेज क्या है कमेंट में आप लोग बताना, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है count, C O U N T. Count का मतलब क्या है, ये आपकी काउंट करेगा number of rows, number of rows आपकी काउंट करके देगा। इसका सिंटैक्स है, देखो सिंटैक्स सबका लगभग लगभग सेम ही है। यहाँ पे सिंटैक्स है इसका काउंट, काउंट में आप यहाँ स्टार भी आप लगा सकते हो। हर एक चीज़ का मतलब बताऊंगा, डिस्टिंक्ट ऑल, और ये आपका लग जाएगा यहाँ एक्सप्रेशन इस तरीके से। आपकी किताब में जो लिखा है मैं सब आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो पहला तरीका है काउंट का यूज़ करने का, वो है सिलेक्ट काउंट स्टार और ये हमने लगा दिया टोटल, और हम क्या करेंगे फ्रॉम एम्प्लॉय, तो आपके जितनी भी एंट्रीज हैं ये सबको काउंट कर लेगा, ठीक है। जितनी नंबर ऑफ रोज हैं आपकी सब आपको काउंट करके बता देगा ये। ओके, नेक्स्ट काउंट का यूज हम इस तरह कर सकते हैं, लाइक सिलेक्ट काउंट, हमने एक पर्टिकुलर पे लगा दिया, ठीक है, जॉब वाले पे, तो हम क्या कर रहे हैं जॉब काउंट कर रहे हैं। अब ये क्या करेगा, ये आपके जितने जॉब के अंदर हमारी एंट्रीज हैं, नंबर ऑफ रोज हैं, वो आपको बता देगा। थर्ड नंबर पे हम कर रहे हैं, हमें सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट काउंट काउंट और हम डिस्टिंक्ट लगा देंगे यहाँ पे, डिस्टिंक्ट और डिस्टिंक्ट मैंने जॉब लगा दिया। तो अब क्या करेगा, जितने भी कॉलम्स में जॉब जो है वो डुप्लीकेट होगी ना वहाँ पे ये उसको छोड़ देगा, ठीक है। और हम यहाँ पे लगा देंगे simply from employee, from employee. Like अगर मैं आपको समझाऊं तो एक टेबल में एक जॉब वाला सेक्शन है, अगर मैं बात करूँ ये जॉब का सेक्शन है, इसमें कई सारे टीचर हैं, टीचर और टीचर और एक इसमें प्रिंसिपल है, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूँ तो काउंट जॉब है, ये सारे काउंट कर लेगा, ये आपको चार दिखाएगा। अगर डिस्टिंक्ट की बात करूँ तो उसमें डुप्लीकेट एंट्री को एक ही बार मानेगा, यानी टीचर को ये एक ही बार काउंट करेगा, ठीक है। ये टीचर टीचर तीन को वो एक बार ही काउंट करेगा और प्रिंसिपल, तो ये आपको दो दिखाएगा। समझे? हाँ, हमको बातें समझ में आ रही हैं। नेक्स्ट हमारे पास दो फंक्शन, तीन फंक्शन अभी बचे हुए हैं, बहुत इजी हैं, ठीक है, वो भी कवर कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है, तीसरा है हमारे पास मैक्सिमम फंक्शन। ये क्या करेगा, मैक्सिमम वैल्यू आपको बता देगा। इसको इस्तेमाल हम ऐसे कर लेंगे, सिलेक्ट मैक्स, जिस कॉलम पे भी आपको लगाना है वो कॉलम आप इस पर बता दो और ये आपका आ जाएगा। फ्रॉम टेबल तो लगाना इम्पोर्टेंट ही है, ठीक है, फ्रॉम टेबल नेम आपका लगा दो यहाँ से, ठीक है। Next fourth, maximum number highest देगा, ठीक है। अगर हम मिन की बात करें तो ये आपका मिनिमम दे देगा, मिनिमम मतलब सबसे लोएस्ट वैल्यू आपकी देगा। अगर हम इसके सिंटेक्स की बात करें तो बहुत इजी, ये आ गया हमारा मिनिमम और ये हमारा कॉलम और फ्रॉम ये हमारा आ गया यहाँ से टेबल का नाम आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम एक और बात करूं मैं तो वो हमारे पास है सम। सम क्या करेगा, सम हमको टोटल दे देगा, ठीक है, टोटल यानी कि सबको जोड़ के दे देगा ये आपको। और इसके लिए आपको सिंपल क्या करना है, सिलेक्ट सम, जिस कॉलम का भी आपको सम करना है वो आप यहाँ पे लगा दो, वहाँ पे सॉरी यहाँ पे लिख दो, एंड देन फ्रॉम के बाद यहाँ पे आपका आ जाएगा टेबल। क्या इतनी बात समझ में आई? अगर आपको इतनी बात समझ में आई है तो ये चैप्टर आपका समाप्त होता है यहीं पर। अब चैप्टर तो समाप्त हो गया, लेकिन मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस और नोट्स जो है चैप्टर के समाप्त होते ही ग्रुप में डल जाएंगे। जब तक आप वीडियो देखोगे नोट्स डल चुके होंगे। तो इस जो टेली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ से जो ग्रुप है पाइथन फॉर क्लास 12 उसको ज्वाइन जरूर कर लें ताकि आपको भी ये नोट्स मिल जाएं। साथ में इनमें मैंने क्वेश्चंस नहीं लगवाए हैं, क्वेश्चंस को ज़रूर प्रैक्टिस करना टॉपिक के बाद, तभी आप लॉन्ग टाइम तक आपको चीज़ें समझ में आएंगी। तो मिलेंगे आप सभी से हम चैप्टर 13 के साथ में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में वीडियो को लाइक कर देना और दोस्त तक शेयर भी कर देना।